Hello friends, welcome back to your spiritual channel Arjo Soul. आज आप लोगों को एक नया टेक्निक बताने वाली हूँ जिससे कि आप अपने नेगेटिव इश्यूज़ को हील कर सके। हम हम सभी में कुछ ना कुछ नेगेटिव इश्यूज़ होते ही है, चाहे वो जेलसी का हो, ग्रीडीनेस का हो या गॉसिपिंग का हो, कोई भी नेगेटिव इशू हो जिस जिसको हम अवेयर होके खुद चाहते हैं कि इसको हम हील करें। क्योंकि नेगेटिव इश्यूज़ जो भी होते हैं वो हमें जब तक हील नहीं करेंगे तब तक हमें हमें पॉजिटिविटी नहीं आएगी, और जब तक पॉजिटिविटी नहीं आएगी तो हम भी पॉजिटिविटी अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे लाइफ में। इसके लिए बहुत ज़रूरी है खुद को पॉजिटिव बनाना, स्पिरिचुअल होना और सबको पॉजिटिव रखना। तो अगर हम रेकी सीखते हैं, रेकी सीख कर, रेकी सीखने का मतलब है रेकी प्रॉपरली अट्यूनमेंट लेकर किसी योग्य Reiki गुरु से, Reiki मास्टर टीचर या रेकी ग्रैंड मास्टर से प्रॉपरली अट्यूनमेंट लेने के बाद अगर हम रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं तो हमारे लाइफ के हर एक प्रॉब्लम के सल्यूशन तो हमें खुद से ही मिल जाएगा और साथ ही साथ हम स्पिरिचुअल भी हो पाएंगे। और जब भी हम स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारे अंदर बहुत से पॉजिटिव चेंजेस आते हैं और हमारे लाइफ को खुशियों से भर देते हैं। तो आइए जानते हैं वो टेक्निक क्या है। टेक्निक एक्चुअली टेक्निक नहीं बोलूँगी, हमें आप ये टिप के हिसाब से कर सकते हो। जब भी आपने किसी एक आपके अंदर एक नेगेटिव इशू को रियलाइज़ किया, सपोज़ वो जेलसी हो, कि आपने रियलाइज़ किया कि आप में जेलसी का इशू है और आप चाहते हो कि इस जेलसी का इशू को हम आ, आप हमेशा के लिए दूर कर दो, तो हम क्या कर सकते हैं, जब भी आप पूजा करते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको पूजा के टाइम ही करना है, सिर्फ आपको ये श्योर होना है कि आप चाहते हो हंड्रेड परसेंट कि आपके अंदर से ये नेगेटिव इशू दूर हो जाए और आप पॉजिटिव बन जाओ। तो आपको क्या करना है, आपको तीन अगरबत्ती लेना है, किसी भी फ्रेगनेंस का ले सकते हैं आप, और आपको इन आपके दोनों हाथों के दोनों फिंगर दोनों हाथों के थंब और इंडेक्स फिंगर, ये जो दोनों फिंगर्स होते हैं दोनों हाथों में, आप इन चारों उंगलियों से पकड़ सकते हैं अगरबत्ती को। अदरवाइज़ आप दस उंगली से भी एक साथ पकड़ सकते हैं, पर ये ध्यान रखिएगा कि आपके थंब और तर्जनी या इंडेक्स फिंगर ये दोनों अगरबत्ती को ज़रूर छू के रखे हैं। फिर आप भगवान से या आपके आराध्य से, इष्ट से, जिसको आप अपना गुरु मानते हैं या आपके इष्ट देव हैं, चाहे आप अगर मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, कोई भी हैं, किसी भी धर्म से बिलोंग करते हैं, आप अपने ऑलमाइटी को, अपने ईश्वर को प्रार्थना कीजिए, उन्हें डेडिकेट कीजिए, उन्हें ये बोलिए कि मेरे अंदर ये जेलसी का इशू है या मेरे अंदर ग्रीडीनेस का, लालच का इशू है या गॉसिपिंग का इशू है, ये जो या आप में जो भी नेगेटिव थॉट्स है, इनको मैं आपको डेडिकेट करना चाहती हूँ या चाहता हूँ। प्लीज़ प्लीज़ मुझे इस Negativity से मुक्त कर दीजिए ताकि मैं पॉजिटिव बन सकूँ। और फिर आप कुछ देर तक इस प्रेयर को करते रहे, अगरबत्ती, तीनों अगरबत्ती को अच्छे से उंगलियों से पकड़ के आप फील कीजिए कि आपके अंदर से जो भी नेगेटिव इशू को आप हील करना चाहते हैं, एक बार में एक ही इशू को हील कीजिए। और फिर उस आप फील कीजिए कि आपके अंदर से, आपके हार्ट से, आपके दोनों कंधों से होते हुए, आपके हाथों के दोनों कोनी, कोनियों से होते हुए, आपके पाम्स में आते हुए, आपके फिंगर्स के थ्रू आपके अंदर की जो भी Negativity है वो ब्लैक धुआं के रूप में इन अगरबत्तियों में प्रवेश कर रहे हैं, ये आप अच्छे से फील कीजिए। और जब आपको फील हो कि हाँ, जितना भी Negativity था, जो इशू आप हील करना चाह रहे हैं उसकी Negativity एब्जॉर्व कर चुकी है ये तीन अगरबत्ती, तब आप ईश्वर को प्रार्थना करके ईश्वर से कहिए, बोलिए, प्रार्थना कीजिए कि अभी आज से, अभी से मेरे अंदर की इस बुराई को, इस Negativity को मैं आपको निवेदन करती हूँ या करता हूँ और इस इशू को आप हमेशा के लिए मुझसे दूर कर दीजिए। ऐसा बोलते हुए, प्रार्थना करते हुए इन तीनों अगरबत्तियों को जलाइए और भगवान के सामने रखिए। और फिर इन एशेस को अगर हो सके तो फिर यूनिवर्स की तरफ उड़ा दीजिए या पानी में भी आप प्रवाहित कर सकते हैं, आपके टैप वाटर में या बाथरूम में कहीं भी आप फ्लैश आउट कर सकते हैं। तो ऐसा आपको करना है 21 डेज़ मिनिमम। एक ही इशू को हील करने के लिए आप 21 डेज़ कीजिए और फिर आप कैसा फील करते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपका इशू कितना हील हुआ है। और नेक्स्ट इश्यूज़, नेक्स्ट जो नेगेटिव इश्यूज़ होंगे उसको भी आप ऐसे ही हील करने की कोशिश कीजिए। आज यहीं तक, बहुत खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। Universal power bless you all. नमस्ते।